हाई फ्रेंड आज मैं एक एंट्री पारेटिक एंड एनाल जैसिक टेबलेट का रिव्यू करने जा रहा हूँ ब्रांड नेम के अगर मैं बात करूं तो एसी मीज प्लस टेबलेट ब्रांड नेम से मार्केट में उपलब्ध होता है सिपला लिम्टेड के द्वारे इसका प्रोडक्शन किया जाता है कमपोजिशन के रूप में इसमें एसी किलोफिन एक हंडेट एमजी और पेरसिटमॉल 325 एमजी के मातरा में उपलब्ध होता है प्लस टेबलेट केकस्टिप मार्केट में 90 रुटीज का उपलब्ध होता है अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आने वाले सारे वीडियो के नोटिफिकेशन से आप तक आ जाएं और आप मेरा कोई भी वीडियो को मीश ना करें अगर आपने इस मेडिसिन या प्रोड़क्ट का इस्तमाल किया है तो आपका एक्सपिरियन्स कैसा रहा है यह कमेंट सेक्षन पर लिख कर मुझे बताएं आईए फ्रेंड्स देखते हैं सबसे पहले इसके कुछ बैकल्पिक ब्रांड्स के बारे में तो फ्रेंड्स अरफलर पी टेबलेट जिसे एफडी सी लिमिटेट के द्वारा बनाया जाता है हाइफैनिक पी टेबलेट जिसे इंटास फार्मसुटिकल्स लिमिटेट के द्वारा बनाया जाता है इसकेलो प्लस टेबलेट जिसे अरिस्टो फार्मसुटिकल्स यह कुछ ऐसे अन्य ब्रांड है जो आप इस मेडिसीन के नम मिलने की स्थिती पर फर्चेस कर सकते हैं और सेम इफेक्ट को प्राप्त कर सकते हैं क्योंकि इनका इंटर्नल मॉलिक्यूल सेम होता है अब देखते हैं इसके कुछ प्रमुक इस्तिमाल के बारे में जैसा मैंने प मैं कonti को यानी जीमि चलाना को जोने यानी उलतीं हो न इस्तमक पेन यानी पेट दरद का होना इपी그 स्थाती سے पीछे सकता है आता है आपको एडवाइस के जाती है कि भोजन के पस्चाथी मेडिसिन का सेवन करें फ्रेंड्स अब देखते हैं कि मेडिसिन कैसे कारे करती है तो यह मेडिसिन दो आपको दर्द, सूजन और बुखार को कम करने के लिए इस मेडिसिन को लेने के एडवाइस दे जाती है, पेट खराब होने से बचने के लिए आपको इस मेडिसिन को भोजन के पस्चात लेना चाहिए, यह कंसंट्रेशन लॉस करता है, इसलिए आपको ड्राइविंग नहीं क करना चाहिए, इस मेडिसिन के लेने के दौरान आपको अल्कोहल का इस्तमाल बिलकुल भी नहीं करना चाहिए, साथ ही साथ आपको खास दोर से एक चीज़ याद रखना चाहिए, कि पेरसिटामॉल से सम्द्धित किसी वे प्रकार के अन्य कॉम्बिनेशन इस मेडिसिन के स हाथ कभी नहीं लेना चाहिए, इलकोहल का इस्तमाल आगे या पीछे भी नहीं करना चाहिए, गर्भवस्ता और इस्तनपान के दौरान अगर आप इस मेडिसिन का सेवन कर रहे हैं, तो हलाक यह मेडिसिन सुरक्षित है, फिर भी आप अपने डाक्टर से परामर्स करना चा करें, घातक हो सकता है, अपने चिकित सक से मिलें, उचित परामर्स करें, उसके पस्चाहती मेडिसिन का सेवन करें, आपके कुछ सुझाव अगर वीडियो रिलेटेड या चैनल रिलेटेड हैं, तो आप उन्हें कमेंट सेक्षिन पर जिरूर सेयर करें, मैं उनमें तबद सुझाव जाहिन